नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल astro bani में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करते हैं कि आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज हम बात करेंगे कि किसी भी महिला के दिल में, किसी भी लड़की के मन में अपने लिए प्यार जगाना चाहते हैं, अपने लिए मोहब्बत जगाना चाहते हैं, अपने लिए चाहते हैं कि वे आपके बारे में सोचे, फिक्र करे, फीलिंग्स हो उसके लिए आपके मन में, तो आप ये उपाय कर सकते हैं। और आप तभी ये उपाय करेंगे जब आप उस लड़की से बेहद प्रेम में हैं, आप उसके लिए सीरियस है, कोई टाइम पास पर्पस के लिए आपने ये उपाय नहीं करना। आप उसे विवाह करवाना चाहते हैं, जिंदगी बिताना चाहते हैं उसके साथ, तो आप ये उपाय कर सकते हैं। अब आपने उपाय में क्या करना है ये आपको बताएंगे। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हम बताना चाहते हैं कि अगर आप हमसे कोई संपर्क करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, आप हमसे कुंडली दिखाना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दिए गए इस नंबर पर हमें व्हाट्सएप के जरिए आप हमसे बात कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किसी भी व्यक्ति के, महिला के, लड़का है या कोई लड़की है, तो उसके मन में अपने लिए प्रेम जगाने के लिए आप क्या कर सकते हैं। तो ये जो उपाय है, ये उपाय आपको शुक्रवार करना है, शनिवार करना है और रविवार करना है। शुक्रवार के दिन से इसलिए क्योंकि शुक्रवार का दिन प्रेम का दिन होता है, शुक्र ग्रह का दिन होता है, जिसका सीधा सीधा संपर्क हमारे प्रेम से और लव लाइफ से होता है। तो शुक्रवार के दिन से शुरू होकर शुक्रवार, शनिवार और रविवार, ये 3 दिन आपने उपाय करना है। इसमें आपने 2 उपाय करने हैं। पहला उपाय ये है, जो शुक्रवार के दिन उपाय करने हैं, ये तीनों ही तीनों दिनों में जो उपाय, 2 उपाय करने हैं, ये सुबह के समय ही करने हैं। जो पहला उपाय आप करेंगे, जो पहले 2 उपाय में से पहला उपाय है, वो ये है कि आपने एक शहद की डब्बी लेनी है उसके, और आपने लेना है हरे रंग का पेपर। हरे रंग के पेपर में लाल रंग के चंदन से जिसको भी आप प्रेम करते हैं उसका नाम लिखना है। उसको फोल्ड करते हुए आपने ये जो रोल करते हुए ये जो पर्ची होगी हरे रंग की, उसको आपने शहद की डब्बी में डाल देना है और डब्बी को बंद कर देना है, बिल्कुल कस के बंद कर देना है कि उसमें से कुछ भी निकले ना। कांच की डब्बी ले सकते हैं जो बिल्कुल बंद हो अच्छे से, उसको आपने प्रॉपरली बंद करना है कि वो निकले ना कहीं से भी। प्लास्टिक की है, कांच की है, बस उसका कंटेनर ऐसा हो कि वो उसमें से शहद ना निकले। तो उसको आपने अपने कपड़ों के बीच रखना है। तभी हमने बोला कंटेनर ऐसा है जो बिल्कुल बंद हो, तो उसको अपने कपड़ों के बीच रख देना है। तो 3 दिन तक आपने इसको कपड़ों के बीच ही रहने देना है। शुक्रवार के दिन ये उपाय करना है। और दूसरा उपाय, जब आप ये उपाय कर लेंगे उसके बाद जो दूसरा उपाय होगा, आपने कृष्ण जी के मंदिर जाना है, गुलाब का इत्र अर्पित करना है कृष्ण जी को। शुक्रवार भी जाना है, रविवार भी जाना है, और आपने शुक्रवार भी जाना है, शनिवार भी जाना है और रविवार भी जाना है। तीनों दिन जाना है सुबह के समय स्नान करने के बाद। ये चीज आपने करनी है। पहला उपाय भी जब करेंगे आप नहाकर करेंगे, नहा ही लिया है तो आपने वो दूसरा उपाय भी हो जाएगा क्योंकि आपने मंदिर जाना है।
तो ये जो उपाय है ये 3 दिन तक लगातार आपने करने हैं, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। लड़की भी कर सकती है, लड़के भी कर सकते हैं, सिर्फ एक व्यक्ति के लिए कर सकते हैं जिसको आप अपनी जिंदगी में पाना चाहते हैं, जिसके लिए आप सीरियस हैं, जिसको अपने विवाह करवाना है, जिसका जिंदगी गुजारनी है, वो कर सकते हैं। और जो शहद की डब्बी होगी जो 3 दिन तक आपके कपड़ों में पड़ी होगी, उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, उस पर्ची को निकाल कर, आपने वो जो उसमें जो पर्ची डाली है वह पर्ची को निकाल कर आप कहीं पर भी जल प्रवाह कर सकते हैं, या किसी गमले में भी मतलब अंदर की तरफ पर्ची को आप रख सकते हैं। अगर पानी वाली जगह है या अपने नहाने के पानी की बाल्टी में भी वह पर्ची आप डाल के रख सकते हैं ताकि वो उसी में घुल जाए। और जो शहद होगा वो अगर आप यूज करना चाहते हैं तो आप वो यूज कर सकते हैं। तो ये उपाय है जिससे आप देखेंगे कि वह व्यक्ति के मन में आपके लिए फीलिंग्स आएंगी, आपके लिए एक भावना आएगी। और ये उपाय करते करते कोशिश करें कि उस व्यक्ति से बातचीत करते रहें ताकि वह आपसे और भी ज्यादा अट्रैक्ट हो सके, बातचीत बढ़ सके, प्रेम बढ़ सके। तो बड़ा ही प्रभावशाली उपाय है, अगर आप इसे करते हैं तो आपको प्रेम में जरूर सफलता देखने को मिलती है। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, इसे कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।